इस सामने जो आप देख रही है रेलो स्टेशन टूरिस रिसर्फशन काउंटर भी है वहाँ पे आपको पूरी इंफॉर्मेशन जो भी चाहिए आपको मिल सकती है इसके ठीक अपोजीट एक रोड जाता है यह वाला यह रोड आपको सिता लेकी जाएगा मिनी बस पे मिनी बस चुटती है बस्टॉप के लिए जहां पर दस रुपे लेती है अगर आपको कश्मिर जाना है यहां से तो बस्टॉप से लेना पड़ेगा क्योंकि मैक्सिम गाडिया जो है शियर तवेरा या फिरीनोवा या सुमो है वहां से चुटती है और कुछ बसेस भी चूटती है ज तो मैं चाहता हो कि आप प्रेफर करें कि सुबह के गाड़ी पकड़े जो चोटी गाड़ी देख रहे है विजी छोटी गाड़ी है आपको पूच जाएगी जनरल बस्टेंड यह सामने जनरल बस्टेंड आइटिंग रेलवे स्टेशन से जनरल बस्टेंड होगा जनरल बस्टेंड होगा तीन से चार किलोमेटर के दूरे पर शेरिंग के लिए पूचा तो वह बारा सो रुपर बोल रहा था अवेरा गाड़ी है यह इन्हों वा है वह उसका भी कोई गारंटी नहीं है कि वह कब भरेगी कब जाएगी वह बोल रहा था है 15-20 में गड़ी निकलेगी अभी देखते बस के इनको रिकर के क्या है बस में तो यह काउंटर सबसे लाश्ट में चार सुरों के टिकेड़ है बस का कि चार बाज जी का बस का टाइमिंग है सुबह सुबह बस पहुचेगी जम्बू से स्रीनगर है करीबं 295 किलोमेटर गूगल के अनुसार इसका डिस्टरंस है 271 किलोमेटर आप अगर बस टॉप पे जाते हो बस लेने के लिए तो जब वो भर जाएगी तब वो निकलेगी अग्चुली उन्होंने कहा था कि यह बस चार बज़े निकलेगी बड़ बस उन्होंने तीन बज़े भर गई थी तो एक बंदा पीचे रहे गया था फिर उसको सामने 10 किलोमेटर जाके हमको वो गाड़ी रोपने पड़ी थी अगर आफ सीजन है तो फिर जेजस के आटीसी की बस बहुत कम चलती है या फिर एक दिन के बाद चलती है बट प्राइवेट बसेस अवेलेबल होती है जो कि नौन प्राइवेट बाद कोई दिक्कत नहीं है जो कमफरेबल होती है एक बार उनसे कंफर्म कर लेना कि सीट आगे है कि प्रीशे कभी कभी क्या होता है कि अगर पीची की सीट भर जाते तो ड्राइवर के पास में वो लोग आपको बिठाते है पट वर्ट व्लोट ट्रावलिं म वहिकल होते जैसे सुमो इनोवा या फिर तवेरा वो भी सीजन की सबसे वो लोग चार्ज करते हैं नॉर्मली 500-600 उसका चार्ज होता है बट कभी कभी आप सीजन अगर है कोई वहिकल नहीं है तीन-चार लोग अगर जाने वाले है तो फिर वो लोग हजार से बारा सो हुपसूरत है करनेल सो अगरे बहुत खूबसरत है जाथ को जब लाइटिंग अगरे होती है तो बहुत सुंदर दिखते हैं रोड की जरनी भी काफी अच्छी है दोनों साइड में अच्छी हरीयाली है प्लस हाइवेस बनाए हुए है नैशनल हाइवेस तो इसका मज़ा का पी अच्छा है कि यह मेरे लदक टूर का दूसरा वीडियो है आगे भी जैसे जैसे टैम जाएगा मैं अपने वीडियो जहां पर अप्रोड करता रहूंगा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और हाँ खाने के लिए रात को आपको एक ब्रेक मिलेगा जो की 45 मिलिट्स का होगा वहाँ पर आपको थाली सिस्टम मिलेगा थाली ज्यादा महंगी होती नहीं वेस थाली 70 या 80 रुपे कुछ लेता है नौनमेस थाली 120 य 130 रुपे में होती है बट रिजनेबल प्राइसिंग होती है और अच्छा खासा खाना देता है आपको पेट भर जाएगा आपकी बस सुबह सुबह पोचेगी स्री नगर करीबन 4 से 5 बज़े के बीच में फिर उसके बाद वो एक दो स्टॉप आगे लेती है बड़ एक जग करते है करते है कर दो कर दो कर दो झाल झाल